हाय गाइस, स्वागत है आप लोगों का DNews के थर्टी सिक्स एपिसोड में। यहाँ पर हम लोग बात करते हैं डिजिटल टूल्स की न्यूज़ के बारे में। मेरा नाम है Kripesh Adwani. बिना किसी डिले के स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग स्टार्ट करते हैं डोमेन न्यूज़ से। सबसे पहले अपडेट यहाँ पे dot com domain name registrations को लेकर के आ रही है, जो कि मार्च में हुए थे, उसकी रिपोर्ट आ गई है। यहाँ पे GoDaddy ने सबसे ज़्यादा डोमेन्स को रजिस्टर किया है, nine lakh eighty nine thousand. उसके बाद है यहाँ पे न्यू फोल्ड डिजिटल, जहाँ पे इन्होंने थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड को किया है। Then Namecheap है थ्री लाख फोर थाउजेंड के साथ में। तो न्यू फोल्ड ने यहाँ पर काफ़ी अच्छा इंक्रीज़ किया है कंपेयर टू फेब्रुवरी। अगली अपडेट यहाँ पर आ रही है नेट फॉर इंडिया के कस्टमर्स के लिए। अगर आप लोग बिग रॉक पे शिफ्ट नहीं करना चाहते हो तो यहाँ पर एक और वेबसाइट है public domain registry dot com, वहाँ पर भी आप लोग जाके रजिस्टर कर सकते हो। अगली अपडेट यहाँ पर आ रही है GoDaddy से। GoDaddy ने यहाँ पर एक अपना नया फीचर लॉन्च कर दिया है, जिसको ये लोग कह रहे हैं लिस्ट फॉर सेल। मतलब ये लोग ये चाह रहे हैं कि कोई भी कस्टमर यहाँ पर अपने डोमेन नेम को इजीली सेल कर पाए। ये लिस्टिंग फ्री है, आपको सिर्फ तभी कमीशन देनी पड़ेगी जब आप लोग यहाँ से, जब ये पूरी सेल प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, जब आपको कोई डोमेन परचेस कर लेगा, सिर्फ तभी आपको यहाँ पे कमीशन देनी पड़ेगी। तो ये फीचर पहले बीटा में रिलीज़ हुआ था जनवरी में, जिसपे around dollar fifty seven thousand लोगों ने कमाए थे। तो अब ये पब्लिकली सबके लिए रिलीज़ हो गया है। तो अगर आपके पास यहाँ पे डोमेन नेम्स हो जो कि GoDaddy के ऊपर हो, जो कि आपको सेल करने हैं, जो आप लोग यूज़ नहीं कर रहे हो, तो फिर यहाँ पर इस फीचर का आप लोग फ़ायदा उठा सकते हो। अब बात करते हैं हम लोग होस्टिंग और डेटा सेंटर और क्लाउड स्टोरेज रिलेटेड न्यूज़ के बारे में। सबसे पहले अपडेट यहाँ पे आ रही है शॉपिफाई की तरफ से। शॉपिफाई जो कि एक वेबसाइट बिल्डर है mainly for e commerce platform, यहाँ पर उन्होंने अपने डेटा सेंटर्स को ऑल ओवर the globe काफ़ी बढ़ा दिया है। हंड्रेड प्लस सर्वर लोकेशन अब आ जाएंगी बहुत ही जल्दी। और जो इनकी स्टोर फ्रंट एपीआई है वो यहाँ पर ये टारगेट कर रहे हैं कि 50 मिली सेकेंड में उसके यहाँ पर रिप्लाईज मिल जाए। डजेंट मैटर वो दुनिया के किसी भी कोने पर हो, 50 मिली सेकेंड्स के अंदर उसको एपीआई का रिस्पॉन्स मिल जाना चाहिए। तो ये एक अच्छी चीज़ है और शॉपिफाई काफ़ी अच्छा ऑप्शन भी है अगर आपको ई कॉमर्स स्टोर बनाना है तो। अगली अपडेट यहाँ पे आ रही है Tresorit की तरफ से। Tresorit जो कि एक privacy focused cloud storage company है, काफ़ी अच्छा नाम है इनका प्राइवेसी के लिए और it is one of the best when it comes to privacy. तो यहाँ पर रिसेंटली इसको एक्वायर कर लिया है Swiss Post ने। यहाँ पर इन्होंने आर्टिकल डाला था कि मेजॉरिटी स्टेक्स एक्वायर कर लिए गए हैं Swiss Post के थ्रू। अभी कितने में ये एक्विजिशन हुआ है उसकी डिटेल्स यहाँ पर रिवील नहीं करी, करी गई है। बट प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे जो Swift Post है वो एक मेल डिलीवरी सर्विस है मेनली स्विट्ज़रलैंड की। तो अब वो लोग यहाँ पे Tresorit को कैसे हैंडल करेंगे, क्योंकि Tresorit एक टेक कंपनी है, तो किस तरीके से यहाँ पर उसको हैंडल किया जाएगा, that's a big question right. यहाँ पर अपडेट आ रही है टेन वेब की तरफ से। टेन वेब ने यहाँ पर दो मिलियन की फंडिंग रेस करी है। टेन वेब एक कंपनी है जो कि ऑटोमेट करती है एआई की मदद से वेबसाइट होस्टिंग हो गई, आपकी पेज स्पीड हो गई, वर्डप्रेस उस पर कैसे इंस्टॉल होगा, क्या क्या चेंजेस वो करने पड़ेंगे, वो एआई की मदद से उसको फाइन ट्यून करते हैं ये लोग। तो यहाँ पर इनको टू मिलियन डॉलर्स की फंडिंग मिली है। एट प्रेजेंट मैंने ये वाली कंपनी को अभी तक ट्राई नहीं किया है, बट मैं कोशिश करूँगा कि मैं फ्यूचर में इसको यहाँ पर ट्राई करूँ और अगर मुझे कुछ पसंद आता है तो वो मैं डेफिनेटली आप लोगों के साथ शेयर भी करूँगा। अब बात करते हैं हम लोग कुछ वीपीएन और साइबर सिक्योरिटी न्यूज़ के बारे में। सबसे पहली अपडेट यहाँ पर आ रही है LimeVPN से। LimeVPN पर यहाँ पर एक डेटा ब्रीच हो गया है, काफ़ी मेजर डेटा ब्रीच है। LimeVPN जो कि अपने आप को एक नो लॉग वीपीएन कहता था, यहाँ पर इनके बिलिंग सिस्टम के जो रिकॉर्ड्स थे वो लीक हो गए हैं। वीपीएन के जो डिटेल्स है, यूज़र नेम, ईमेल एड्रेसेस और पासवर्ड, ये सब लीक हो गया है। और यहाँ पर जो यूज़र की प्राइवेट की थी वो भी लीक हो गई है। वो एक काफ़ी बड़ा सिक्योरिटी इशू भी है, क्योंकि अगर वो प्राइवेट की किसी को मिल जाए तो वो आराम से ट्रेस कर सकता है कि एक्चुअल में वो यूज़र क्या ब्राउज़ कर रहा है। तो ये जो है ये पूरा एक प्राइवेसी शार्क्स की रिसर्च थी और उनकी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग है। अब देखते हैं आगे क्या क्या यहाँ पर और चीज़ें निकल के आती हैं। अगली अपडेट यहाँ पर आ रही है Kaspersky के पासवर्ड मैनेजर से, जिसमें एक बहुत ही बड़ा बग फाउंड किया गया है। पासवर्ड मैनेजर में नहीं, पासवर्ड मैनेजर के अंदर जो पासवर्ड जनरेटर है उसमें काफ़ी बड़ा यहाँ पर बग फाउंड किया गया है। तो मेन प्रॉब्लम इसमें ये थी कि वो टाइम के हिसाब से आपको पासवर्ड यहाँ पे जनरेट करके दे रहा था। मतलब अगर इन this moment आप भी पासवर्ड जनरेट करोगे, मैं भी पासवर्ड जनरेट करूँगा, तो हम दोनों के पास यहाँ पर सेम पासवर्ड ही आएगा। तो ये जो चीज़ है ये काफ़ी बड़ा यहाँ पे सिक्योरिटी फ्लॉ है एंड इसकी वजह से जितने भी पासवर्ड जनरेट करे गए हैं उसको यहाँ पर इजीली क्रैक किया जा सकता है ब्रूट फोर्स अटैक के थ्रू। अगर यूज़र को, अगर किसी भी अटैकर को पता चल जाए कि आपने Kaspersky password manager के Kaspersky जो पासवर्ड जनरेटर है वहाँ से अपने पासवर्ड को जनरेट किया है, तो उसको easily under half an hour उसको क्रैक किया जा सकता है। तो ये चीज़ यहाँ पर ऑब्वियसली बहुत बुरी है। और अगर आप लोग यहाँ पर Kaspersky password manager का यूज़ करते थे, वहाँ से आपने कुछ पासवर्ड जनरेट करे हैं 2019 के पहले, तो फिर आप लोग अपने पासवर्ड्स को जितनी जल्दी हो सके चेंज कर लीजिएगा। एंड अभी यहाँ पर इसका पैच रिलीज़ हो गया है। अगली अपडेट यहाँ पर आ रही है एयर इंडिया से। एयर इंडिया का जो पहले डेटा लीक हुआ था, यहाँ पर दो जर्नलिस्ट ने उनको सू कर दिया है अराउंड थर्टी लाख डैमेजेस के लिए कि उनकी यहाँ पर आइडेंटिटी पूरी पब्लिक हो गई है। अगली अपडेट यहाँ पर आ रही है NordPass की तरफ से। NordPass ने यहाँ पर अपना एंटरप्राइज पासवर्ड मैनेजर लॉन्च कर दिया है बड़ी बड़ी एंटरप्राइजेज या फिर कंपनीज के लिए। अगली अपडेट यहाँ पर आ रही है एंड्रॉइड प्ले स्टोर से। यहाँ पर एक क्रिप्टो माइनिंग स्कैम चल रहा है एट प्रेजेंट। तो यहाँ पर लुकआउट ने एक रिसर्च करी है, लुकआउट एक वेबसाइट है, यहाँ पर इन्होंने एक रिसर्च करी है जहाँ पे ये निकल के आया है। तो यहाँ पर टोटल 170 ऐसे ऐप्स निकल के आए हैं जो कि स्कैम कर रहे हैं यूज़र्स को, और एट प्रेजेंट ये अमाउंट जो बताई जा रही है वो है अराउंड थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड की, जो ये अभी तक यूज़र्स से ले चुके हैं। ये डॉलर्स में है, डॉलर थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो ये बेसिकली ये जितने भी ऐप्स है ये प्रॉमिस कर रहे हैं यूज़र्स को कि आप हमें यहाँ पर सब्सक्रिप्शन फ़ीस दो, आपके बिहाफ पर हम लोग एक क्लाउड कंप्यूटिंग ऑपरेट करेंगे, उसमें क्रिप्टो करेंसीज को माइन किया जाएगा एंड then यहाँ पर आपको क्रिप्टो करेंसीज वो प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो इस तरीके से ये स्कैम चल रहा है, काफ़ी सारे लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है।
और ये ऐप अभी तक प्ले स्टोर पे इसलिए थे क्योंकि ये कोई मेलिशियस कोड नहीं रन कर रहे हैं, ये इनफैक्ट ये तो कुछ भी नहीं कर रहे हैं, कोई भी कॉलेज का स्टूडेंट ये ऐप बना देगा और ये सिर्फ एक ही चीज़ कर रहे हैं कि सामने वाले को बेवकूफ़ बना दो, थोड़ी मार्केटिंग टैक्टिक्स यूज़ कर लो। और क्रिप्टो करेंसी का तो अभी रिसेंटली काफ़ी क्रेज़ बढ़ गया है, तो उसी क्रेज़ का ये लोग फ़ायदा उठा करके बोल रहे हैं कि आप बस हमें यहाँ पे पैसे दो, हम आपके बदले यहाँ पे क्रिप्टो करेंसीज को माइन करेंगे एंड then एक दो महीने बाद यहाँ पर आपको वो क्रिप्टो करेंसीज मिल जाएगी। सो, ऐसे जितने भी आपको क्रिप्टो करेंसीज के ऐप मिलेंगे एंड्रॉयड ऐप प्ले स्टोर पर, उनसे दूर रहो। अब बात करते हैं हम लोग ब्लॉगिंग और वर्डप्रेस रिलेटेड न्यूज़ के बारे में। अपडेट यहाँ पर आ रही है डब्ल्यू पी रॉकेट की तरफ से। डब्ल्यू पी रॉकेट का 3.9 वर्जन यहाँ पे लॉन्च हो चुका है, जहाँ पे काफ़ी मेजर चेंजेस करे गए हैं। बेसिकली यहाँ पे तीन मेजर चेंजेस है। पहली चीज़ तो ये है कि जे एस एग्जीक्यूशन अब यहाँ पे डिले हो जाएगा, तो डिले जे एस का फीचर आ गया है। रिमूव अनयूज सी एस एस का फीचर आ गया है, अभी तक ये बीटा में है, अभी स्टेबल वर्जन इसका नहीं आया है। और कुछ स्पेसिफिक एड ऑन्स भी है जिसको यहाँ पर रिमूव किया जा सकता है अब 3.9 वाले वर्जन में। कैशे मैनेजमेंट के लिए डब्ल्यू पी रॉकेट एक अच्छा प्लगइन है, मैं भी इसी को यहाँ पर यूज़ करता हूँ। अगली अपडेट यहाँ पर आ रही है ऑसम मोटिव के एक्विजिशन को लेकर के। ऑसम मोटिव जो कि एक कंपनी है, इनके पास है Monster Insight, Optim Monster, W P Forms. या फिर अगर कभी आपने डब्ल्यू पी बिगिनर वेबसाइट देखी होगी तो उनके जो फाउंडर है ये सब उन्हीं के पास ही है। इन्होंने यहाँ पर एक्वायर कर लिया है सर्च डब्ल्यू पी को। ये कमर्शियल प्लगइन है जो कि यहाँ पर हेल्प करता है वर्डप्रेस की जो सर्च फंक्शनैलिटी है उसको और एनहांस करने के लिए और इम्प्रूव करने के लिए। अब हम लोग बात करते हैं कुछ जनरल Digital News के बारे में। सबसे पहले यहाँ पर अपडेट आ रही है Envato Elements की तरफ से इंडियन रेसिडेंट्स के लिए। Envato Elements का मैं डिटेल रिव्यू पहले ही कर चुका हूँ, आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। काफ़ी अच्छी सर्विस है, लेकिन रिसेंटली यहाँ पर इन्होंने जीएसटी को इंट्रोड्यूस कर दिया है। तो अब अगर आप लोग इंडिया से इसको परचेज करोगे तो यहाँ पर आपको 18% एक्स्ट्रा देना पड़ेगा। तो अगर आपके पास जीएसटी नंबर है तो बिलिंग में जाकर के अपना जीएसटी नंबर एनवाटो मार्केट पर ज़रूर एंटर कर लीजिएगा, ताकि आप लोग यहाँ पर एक्स्ट्रा टैक्स देने से बच जाओ। और मेरी प्रॉब्लम यहाँ पर यह है कि ठीक है आप लोग जीएसटी ले लो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मैं यूएस डॉलर्स में क्यों जीएसटी पे करूँ? अगर मुझे मेरी गवर्नमेंट को देना ही है तो यहाँ पर मुझे इंडियन पेमेंट का ऑप्शंस मिलना चाहिए, डेबिट कार्ड या फिर यूपीआई के ऑप्शंस देने चाहिए अगर इनको यहाँ पर जीएसटी कलेक्ट करना है तो, मेरे हिसाब से। अगली अपडेट यहाँ पर आ रही है गूगल प्ले स्टोर से। गूगल प्ले स्टोर से यहाँ पे 9 ऐप्स को रिमूव कर दिया गया है। यहाँ पर डॉक्टर्स वेब की एक मैलवेयर एनालिस्ट रिपोर्ट आई थी जिसमें 9 ऐसे ऐप को फाइंड आउट किया गया था जो कि आपके फेसबुक पासवर्ड्स को यहाँ पे स्टील कर रहे थे। तो वो थे मेनली फ़ोटो एडिटिंग के कुछ ऐप्स थे, प्रोसेसिंग फ़ोटो, ऐप लॉकिंग के, क्लीनर ऐप्स थे, हॉरोस्कोप वाले ऐप्स थे एंड फिटनेस वाले कुछ ऐप्स थे। तो इन सारे ऐप्स के यहाँ पर मिलियंस में डाउनलोड्स भी है। तो अगर आपने इन सारे ऐप्स को यूज़ किया हो, उस पर फेसबुक के थ्रू लॉगिन किया हो, तो अपने फेसबुक के अकाउंट के पासवर्ड यहाँ पर आप लोग चेंज कर लीजिएगा। अगली अपडेट यहाँ पर इंडिया की SAAS Firm Growth को लेकर के आ रही है। यहाँ पे ऐसा एस्टिमेट लगाया जा रहा है कि 2030 तक इंडिया की जो सास कंपनीज रहेगी उसकी वर्थ यहाँ पर अराउंड 1 ट्रिलियन की हो जाएगी।
Which I strongly believe कि ये पॉसिबल है। इंडिया यहाँ पे डोमिनेट कर सकता है सॉफ्टवेयर मार्केट में, सास मार्केट में ईजीली डोमिनेट कर सकता है। हम यहाँ पे हार्डवेयर मार्केट को डोमिनेट नहीं कर पाए एंड हमारे पास यहाँ पर प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर भी नहीं था हार्डवेयर मार्केट को डोमिनेट करने के लिए, चाहे वो मोबाइल फ़ोन्स हो जाए, कार्स हो जाए, टेस्ला हो जाए या फिर इनफैक्ट सोलर भी हो जाए। लेकिन in my opinion software market जो है, सास मार्केट जो है, यहाँ पर इंडिया आराम से डोमिनेट कर सकता है। And software engineering is something जो इंडिया ने काफ़ी टाइम से काफ़ी अच्छे प्रोड्यूस किए हैं। सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स यहाँ पर काफ़ी अच्छे प्रोड्यूस हुए हैं। वो बात अलग है कि वो लोग इंडिया से बाहर चले जाते हैं, लेकिन we do have a good quality of software engineers from India. तो अगर यहाँ पे प्रॉपर स्ट्रैटेजी बनाई जाए एंड गवर्नमेंट की तरफ से सपोर्ट मिले तो डेफिनेटली इंडिया यहाँ पर इजीली डोमिनेट कर लेगा। अब बात करते हैं हम लोग इस हफ्ते के कुछ डील्स के बारे में। सबसे पहले यहाँ पर डील आ रही है Bluehost डॉट कॉम की तरफ से। ये डील डॉट कॉम पर है, डॉट इन पर नहीं है, तो वो आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। यहाँ पर अभी 65% तक का ये लोग ऑफ दे रहे हैं। इनकी अभी बर्थडे सेल चल रही है, तो इनके बेसिक प्लान या फिर प्लस प्लान या फिर चॉइस प्लान तीनों पे यहाँ पे डिस्काउंट इसके अवेलेबल है। इसका डिटेल रिव्यू मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। तो अगर आपको लेनी है तो आप लोग देख सकते हो एंड then अपने लिए यहाँ पर डिसीजन ले सकते हो। अच्छा ऑफर है एट प्रेजेंट। अगली अपडेट यहाँ पर आ रही है Namecheap की तरफ से। Namecheap पर यहाँ पे डॉट को डोमेन्स पे ऑफर मिल रहा है। ये रहेगा अराउंड जुलाई 19 तक। ये अभी आपको मिल रहा है अराउंड थ्री हंड्रेड रुपीज़ पे। तो अगर आपको डॉट को डोमेन नेम लेना है तो ये एक अच्छे प्राइस पॉइंट पे आपको अभी मिल रहा है। और यहाँ पर अगली अपडेट अगेन Namecheap से है। इनका एक सुपरसोनिक सी डी एन है जिसका अभी अर्ली एक्सेस मिल रहा है, तो ये एट प्रेजेंट फ्री में है। तो अगर आप लोग यूज़ करना है या फिर ट्राई करके देखना है या फिर इनफैक्ट सिर्फ रजिस्टर करके भी आप लोग रख सकते हो, एट प्रेजेंट ये आपको यहाँ पर फ्री में मिल जाएगा अर्ली एक्सेस में इनका सी डी एन का एक लिमिटेड वर्जन। अब बात करते हैं ऐपसुमो की लाइफ टाइम डील्स के ऊपर। यहाँ पर सबसे पहले अपडेट Crello से आ रही है। Crello वापस से लाइफ टाइम डील के ऊपर आ गया है। इसका डिटेल रिव्यू आपको मेरे ब्लॉग पे मिल जाएगा। तो it's a good alternative for Canva, not as good as Canva. Canva तो लीडर ही है, Canva जितना नहीं है, लेकिन अगर आपको एनिमेटेड पोस्ट वगैरह क्रिएट करनी हो, एनिमेटेड वीडियोस वगैरह बनाने हो, तो फिर Crello की, Crello की तरफ देख सकते हो। इनका वेबसाइट और ऐप दोनों अच्छे हैं। अगली अपडेट यहाँ पर आ रही है WPReset की तरफ से। ये भी पहले डील पर था, अभी वापस से ये डील पर आया है। तो अगर आप लोग यहाँ पे बहुत सारे क्लाइंट्स की वेबसाइट को मैनेज करते हो तो इसकी तरफ देख सकते हो। ये एक अच्छा टूल है, मैंने भी इसको परचेज़ किया है, इसको यूज़ भी किया है। तो अगर क्लाइंट्स की वेबसाइट मैनेज करते हो तो अच्छा है, बाकी अगर आपको इसका यूज़ नहीं है तो फिर ये अच्छा नहीं है। और बाकी अपडेट्स यहाँ पर रैंक मैथ पे एक ऑफ़र आया था, वो एट प्रेजेंट ख़त्म हो चुका है, वो मैंने ट्विटर पे अपडेट किया था। तो आप लोग मुझे यहाँ पे ट्विटर पे फॉलो कर लीजिएगा, जो भी इंटरेस्टिंग अपडेट्स होंगे वो मैं रेगुलरली ट्विटर पर यहाँ पर अपडेट करता रहूँगा। So that's all for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप दे सकते हैं, नहीं अच्छा लगा है तो डिसलाइक कर सकते हैं। And I will see you guys in the next one. Good bye.